Everyone and welcome to Instant Biology by Doctor Neelabh. मैं फिर से आ गया हूं आपके बीच में आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने के लिए। जैसा कि आपको पता है कि CSIR के रिजल्ट्स अनाउंस हो चुके हैं और अब मौका है एडमिशन्स लेने का PhD प्रोग्राम्स में। आपको जानकारी होगी ही कि CSIR इंस्टीट्यूट्स या लेबोरेटरीज़ ए CSIR के थ्रू अपने यहाँ PhD में एडमिशन्स लेते हैं। उसी कड़ी में मैं जितने भी इंस्टीट्यूट्स अलग-अलग, अ, PhD के लिए एडमिशन्स लेने वाले हैं उनके बारे में वीडियोस बना करके आपको अवेयर करवाने की कोशिश करूंगा। इसी कड़ी में सबसे पहला आज जो मैं वीडियो बना रहा हूं वो है CSIR के इंस्टीट्यूट IGIB के बारे में। Institute of Genomics and Integrative Biology एक बहुत ही बेहतरीन इंस्टीट्यूट है CSIR का, और पास्ट में हमने देखा भी है कि यहाँ पे बहुत अच्छी रिसर्च होती है और बहुत ही यूज़फुल, अ, जो, अ, मैनकाइंड के लिए, बायोलॉजिकल साइंस के लिए बहुत ही यूज़फुल जो रिजल्ट्स हैं वो यहाँ पे प्रोड्यूस किए गए हैं। तो चलिए बिना देर किए हुए यहाँ के PhD प्रोग्राम्स के बारे में जानते हैं। यहाँ पे नोटिफिकेशन निकल आया है PhD अगस्त 2024 प्रोग्राम के लिए। सबसे पहले आप देख सकते हैं ये इसका लिंक है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दे दूंगा और इसके अलावा जो भी PDF इससे एसोसिएटेड है वो मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर पोस्ट कर दूंगा। टेलीग्राम का ग्रुप का लिंक भी डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दिया हुआ है, आप वहाँ पे क्लिक करके आ सकते हैं। तो सबसे पहले तो ये देखिए CSIR-Institute of Genomics and Integrative Biology। यहाँ पे आप, अ, नेक्स्ट राइट हैंड साइड पे हॉट लिंक्स में PhD August 2024 प्रोग्राम के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आप एक नए पेज के ऊपर रीडायरेक्ट हो जाएंगे और एक PDF डाउनलोड करने को आपको आएगा। मैंने ऑलरेडी वो PDF डाउनलोड कर लिया है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे ये ACSIR के अंडर में ये इंस्टीट्यूट है, यानी कि जो PhD की डिग्री मिलेगी आपको वो ACSIR की मिलेगी। ये CSIR IGIB का PhD प्रोग्राम अगस्त 2024 का है, क्योंकि आपको पता है कि रिजल्ट्स जो, अ, अ, जो दिसंबर का प्रोग्राम था उसके रिजल्ट्स आ चुके हैं, तो उसी के सिलसिले में यहाँ पे अब एडमिशन्स शुरू हो जाएंगे। तो कौन-कौन से एरियाज़ में यहाँ पे PhD होती है उसको देख लीजिए। Genomics and genome editing, genome informatics and data science, structural biology, microbiology and infectious diseases, RNA biology and cell biology, nano biotechnology, skin biology, zebra fish developmental biology, stem cell biology, chemical and system biology. In areas में यहाँ पे PhD प्रोग्राम चलता है। दूसरा, जहाँ जो भी स्टूडेंट्स CSIR IGIB में एनरोल होंगे उनको ACSIR के थ्रू डिग्री अवार्ड होगी। आपको पता होगा कि पहले CSIR इंस्टीट्यूट्स के पास डिग्री प्रोवाइड करने की एलिजिबिलिटी नहीं थी, लेकिन बाद में ACSIR का फॉर्मेशन हुआ और ACSIR की तरफ से डिग्री प्रोवाइड की जाती है। इससे पहले किसी न किसी यूनिवर्सिटी के कोलैबोरेशन से आपको वहाँ पे PhD करनी होती थी।
अब नेक्स्ट बात करते हैं कि इसकी स्टार्ट डेट क्या है। 6 मार्च 2024 से इसका जो प्रोसेस है वो शुरू हो चुका है। लास्ट डेट थर्टीएथ अप्रैल 2023 शाम छः बजे है। यहाँ पे इंटरव्यूज़ जो शुरू होंगे वो 30 मई, 31 मई और 1 जून 2024 को होंगे। ये जो इंटरव्यूज़ हैं वो ऑनलाइन मोड में होंगे। जो सेकेंड राउंड ऑफ इंटरव्यूज़ होंगे वो सेकेंड जुलाई, थर्ड जुलाई 2024 को होंगे और ये mode of interview in person होंगे। आपके बाद आप किसके बाद आपको फैकल्टी मेंबर्स से भी इंटरेक्ट करना होगा जो फोर्थ जुलाई और फिफ्थ जुलाई 2024 को होगा। ये एप्लीकेशन लिंक है, आप यहाँ पे जो अप्लाई ऑनलाइन करके जो ऑप्शन दिया हुआ है इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो इससे एप्लीकेशन लिंक ओपन हो जाएगा या किस तरीके से आपको अप्लाई करना है वो वाला पोर्टल ओपन हो जाएगा। लेकिन उससे पहले यहाँ पे फॉर्म भरने से पहले आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। आपको ए सी एस I R का एडमिशन पोर्टल ओपन करना है और वहाँ पे अपने आप को रजिस्टर करना है। याद रखिएगा कि जो भी स्टूडेंट्स ए सी एस I R के पोर्टल पे अपने आप को रजिस्टर नहीं करेंगे वो ये फॉर्म फिल नहीं कर सकते, क्योंकि जब आप अप्लाई ऑनलाइन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो जो फॉर्म ओपन होकर के आएगा वहाँ पे आपको ए सी एस I R का रजिस्ट्रेशन नंबर डालना पड़ेगा। तो इसीलिए सबसे पहला काम है कि आप अपने आप को ए सी एस I R के एडमिशन पोर्टल के ऊपर रजिस्टर कर लें। क्या तरीका है? ये इसकी वेबसाइट है A C S I R dot R E S dot in admissions के ऊपर आप जाएंगे, वहाँ पे जाकर के आप रजिस्टर करेंगे खुद को और उसके बाद आपको ए सी एस I R का रजिस्ट्रेशन नंबर प्रोवाइड होगा। जब आप फॉर्म फिल कर रहे हो ए सी एस I R का तो वहाँ पे आप C S I R I G I B को वन ऑफ द प्रेफरेंसेस के फॉर्म में नोट कर लीजिए या उसको अप्लाई कर दीजिए। अब जब आप फॉर्म फिल कर देंगे तो ए सी एस I R का रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपको मिलेगा, for example A C S I R one two three four five, इसको ये नंबर आपके लिए बहुत ज़रूरी है। ये नंबर आपको जब आप यहाँ पे आई जी आई बी का फॉर्म फिल कर रहे होंगे इस अप्लाई ऑनलाइन लिंक पे जा कर के, वहाँ पे आपको इस रजिस्ट्रेशन नंबर को डालना पड़ेगा। सबसे पहले तो यहाँ पे आप ये देख लीजिए कि क्या आप सच में C S I R I G I B में पी एच डी करने के लिए एलिजिबल हैं, क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। सबसे पहले तो आपके ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में सिक्सटी परसेंट या उससे ऊपर मार्क्स आए होने चाहिए। इसके अलावा अगर आपको सी जी पी ए जहाँ पर भी सी जी पी ए मिल रहा है तो उसको आपको परसेंटेज में कन्वर्ट करना पड़ेगा। मास्टर्स के स्टूडेंट्स चाहे वो एम एस सी हो, एम टेक हो, एम फार्म हो, वहाँ पर भी उनके सिक्सटी परसेंट या उससे ऊपर के मार्क्स होने चाहिए। Life science, biotechnology, physics, chemistry, maths, computer science या किसी भी अलाइड सब्जेक्ट में जिसमें उनका स्पेशल इंटरेस्ट बायोलॉजी में हो। यहाँ पर भी ध्यान रखिएगा कि सी जी पी ए में ग्रेड्स ना दीजिएगा, परसेंटेज में कन्वर्ट करना है। इसके अलावा जो स्टूडेंट्स बी टेक कर रहे हैं या बी टेक में हैं वो भी एलिजिबल हैं यहाँ पे। तो B tech in biological sciences और other branches with special interest in biology, B pharm, B E, M B B S candidates with at least sixty percent marks. यहाँ पर भी आपको याद रखना है कि सी जी पी ए को परसेंटेज में कन्वर्ट करना है। S C S T O B C candidates के लिए फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स की जो, अ, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो रखी गई है।
जो स्टूडेंट्स अवेटिंग कैटेगरी में हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं, बट उनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्लियर होनी चाहिए at the time of admission. याद रखिएगा कि अगर आपके पास फेलोशिप नहीं है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। आपके पास फेलोशिप होनी चाहिए, चाहे वो CSIR UGC या JRF की हो, DBT JRF की हो, ICMR JRF की हो या कोई भी इक्विवेलेंट फेलोशिप हो। फेलोशिप कंडीशंस में ऐसा होना चाहिए कि आप CSIR लैब में या CSIR प्रोजेक्ट के ऊपर काम करने के लिए एलिजिबल हों। जो लोग B टेक, बी फार्म या BE करके आ रहे हैं उनके पास गेट JRF फेलोशिप को अवेल करने का ऑप्शन रहता है। तो आप अपनी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वहाँ पे चेक कर लीजिए कि क्या आप गेट JRF फेलोशिप आपको मिल रही है, मिल सकती है, क्या है। गेट स्कोर एक वैलिड फेलोशिप क्राइटेरिया नहीं है MSc या MTech कैंडिडेट्स के लिए, वो सिर्फ BTech, B फार्म या BE के स्टूडेंट्स के लिए होता है। अपर एज लिमिट की बात करूँ तो 28 साल 31 मार्च 2024 तक होने चाहिए। ये अपर एज लिमिट है, इससे कम की एज होनी चाहिए। एज लिमिट जो है वो रिलैक्स्ड है women candidates, SC, ST, OBC candidates के लिए। जब आप अप्लाई कर रहे हो, यानी कि जब CSIR IGIB का फॉर्म आप भर रहे होंगे तो आपको ACSIR एडमिशन पोर्टल पे रजिस्टर हो जाना चाहिए। उसके बाद वहाँ पे आपको एप्लीकेशन नंबर मिलेगा, वो यहाँ पे लिखना होगा। डिजिटल पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो चाहिए होगी, आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की डिटेल चाहिए, फेलोशिप की डिटेल चाहिए और आपको एक रिसर्च प्रपोजल भी लिखना होगा। रिसर्च प्रपोजल में किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है। रिसर्च प्रपोजल आपका उस काम से रिलेटेड नहीं होना चाहिए जो आप यहाँ पे PhD में करेंगे, आई I mean mean, कोई ज़रूरी नहीं है वो। नेक्स्ट, ये रिसर्च प्रपोजल आपके साइंटिफिक एप्टीट्यूड को चेक करने के लिए होगा। इस रिसर्च प्रपोजल के अंदर क्या-क्या चीज़ें आपको लिखनी है, title of proposal, introduction of problem, क्या-क्या नोन है प्रॉब्लम में और आप मतलब क्या नोन नहीं है, व्हाट इज़ नॉट नोन, उस, उस प्रॉब्लम में क्या नोन नहीं है, आप उसको कैसे सॉल्व करने का एम रखते हैं। If needed you can add one page hand drawn computer made schematic diagram, तो आप डायग्राम भी ऐड कर सकते हैं। टोटल प्रपोजल 1500 वर्ड से कम का होना चाहिए, excluding the figure. The whole proposal with figure file should be in a single PDF file. अब आप जब ने आपने ये सब रेडी कर लिया तो अब आप शुरू कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करिए तो आप CSIR IGIB का जो PhD प्रोग्राम है उसका फॉर्म ओपन हो जाएगा और उसमें आप फिल कर सकते हैं। अगर आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल नहीं कर रहे होंगे तो ऑटोमेटिकली आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल नहीं कर पाएंगे। जब आप सारी फ़ोटोज़ वगैरह, डिटेल्स, रिसर्च प्रपोजल, ये सारी चीज़ें आप फिल कर लेंगे तो एडमिट कार्ड ऑटोमेटिकली आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे चला जाएगा। जो फाइनल इंटरव्यू होगा वो इन पर्सन होगा, CSIR IGIB South and North campus जो दिल्ली का है वहाँ पे होगा। इंटरव्यू में स्टूडेंट की जो सूटेबिलिटी है उसको असेस किया जाएगा, उसकी एबिलिटी को जो कॉम्प्रिहेंड करने की, एनालाइज करने की, रीज़न करने की एबिलिटी को चेक किया जाएगा। रिसर्च प्रपोजल जो सबमिट करेगा स्टूडेंट उसको भी असेस किया जाएगा। कैंडिडेट्स को रेडी होना चाहिए पाँच मिनट के प्रेजेंटेशन के साथ। प्रेजेंटेशन में कोई भी स्लाइड्स की ज़रूरत नहीं है, जिससे कि उनके रिसर्च इंटरेस्ट या रिसर्च प्रपोजल को बताया जा सके।
Next, name of the candidates eligible to join CSIR IGIB PhD program will be declared on the institute website within a week of the interviews. इसके अलावा the selected candidates are required to join C S I R I G I B before the last date. अगर लास्ट डेट निकल जाएगी तो आपका कैंडिडेचर कैंसिल कर दिया जाएगा। याद रखिएगा कि आपकी एलिजिबिलिटी आपके सारे डॉक्यूमेंट्स को चेक करने के बाद ही पता चलेगी। इसके अलावा जो भी स्टूडेंट्स सेलेक्ट होंगे एडमिशन के लिए उनको non refundable fees one time दस हज़ार रुपये जनरल कैटेगरी के, पाँच हज़ार S C S T non creamy O B C candidates के लिए जमा करने पड़ेंगे। कोई भी टी ए डी ए नहीं दिया जाएगा किसी भी स्टेज में एडमिशन प्रोसेस के दौरान। याद रखिएगा कि जो students J R F fellowship already activate करवा चुके हैं किसी इंस्टीट्यूट में और वो चेंज करवाना चाहते हैं तो उनको एक कंसेंट लेटर अप्रोप्रिएट अथॉरिटी से प्रोवाइड करवाना पड़ेगा C S I R I G I B में, तभी उनका कैंडिडेचर, अ, अ, को मान्यता मिलेगी। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। अगर ये वीडियो यूज़फुल रहा था तो इसे ज़रूर लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। Thank you so much, have a good day.